रहे हैं chanchal dhamal news. अभी हम विमल मंडल जी के घर पे हैं और यहाँ पे उनका पूरा परिवार है। इनसे हम जानने का प्रयास करेंगे कि उन्होंने जो अपने हाथ का बलिदान दिया है वो किस मुद्दे पे दिए हैं। उन पे देख रहे हैं विमल मंडल जी का एक पोस्टर लगा हुआ है, भ्रष्टाचार मिटाना है और बिहार को बचाना है, विमल मंडल को न्याय दिलाना है और बिहार के प्रत्येक पंचायत की योजनाओं की जांच करवाना है। निर्देशक समस्त बिहार ग्रामवासी। यहाँ पे उनके माताजी हैं और इनके उनके चार लड़की हैं, एक लड़का है और सब बैठे हुए हैं और समाज के लोग भी यहाँ पे बैठे हुए हैं। सबसे पहले हम पास जाएंगे। नमस्कार सर, आपका क्या नाम हुआ?
नमस्कार। श्रवण कुमार मंडल।
आप इसी गांव के हैं?
जी, हम इसी गांव के हैं। विमल जी हमारा चाचा जी लगेंगे।
जी, तो हमारे जो विमल जी हैं उन्होंने हाथ का बलिदान दिए हैं भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने के उपलक्ष्य पे। क्या भ्रष्टाचार खत्म हो पाएगी?
जी बिल्कुल होंगे भ्रष्टाचार ख़त्म। जब देश गुलाम थे तो एक कोई आगे आया और उसके पीछे पीछे पूरा भारत आया। उसी तरह से हमारे विमल जी आगे बढ़कर क्रांतिकारी बनकर उन्होंने लड़ रहा है तो हम लोग उनके साथ हैं। आज हमारे पंचायत साथ है, कल जिला साथ साथ रहेंगे, उसके बाद पूरा स्टेट आंदोलन होंगे, जिसके कारण मुख्यमंत्री जी को सीबीआई जांच करवाना ही होगा, इसमें कोई राय नहीं है।
जी।
हम लोग मुख्यमंत्री जी से मांग करते हैं सिर्फ एक पंचायत आप हम हम लोग का सिमरबनी पंचायत वीडियोग्राफी के तहत आप जांच करवा दीजिए, राम राज आ जाएगा। इसके ये अगर सिमरबनी पंचायत हम लोग का अगर वीडियोग्राफी जांच हो जाता है तो इससे पता चल जाएगा कि अफसरशाही कितना चरम सीमा पार हो गया है, कितना लूट खसोट हो रहा है। सरकारी योजना आता है सौ परसेंट में, उसमें सत्तर परसेंट उसमें घूसे में चला जाता है, तीस परसेंट काम होता है। क्या फ़ायदा इस काम से? जो भी योजना का बात कीजिए आप, कोई ऐसा योजना नहीं है जिसमें कि सत्तर परसेंट न खा जाते हैं।
तो विमल मंडल जी जो लड़ाई लड़ रहे थे सड़क के मुद्दे को लेकर के, क्या आपके गांव का सड़क अभी तक नहीं बन पाया है?
आप लोग तो खुद आए होंगे, रास्ता तो देखे होंगे, रास्ता क्या हालात है।
जी।
जितने भी M L A M P जो भी आए हैं, सबको मोटरसाइकिल से आना पड़ा, वहाँ चरचका वहीं वहीं पर रखना पड़ा शर्मा टोला के पास। तो उसी से ना पता लग रहा है कि मतलब हमारे छरापट्टी में कितना समस्या है रोड का। दशहरा मेला देख लीजिए, पूरी भारत की सबसे बड़ी मेला लगते हैं, लेकिन हमारा दुर्भाग्य देखिए हमारे छरापट्टी गांव का कोई एक बच्चा भी नहीं जा पाया, क्योंकि ट्रैक्टर जाने की हालात नहीं था इस गांव से। तो कैसे हम लोग का बच्चा मम्मी पापा सब परिवार सब जाते मेला देखने के लिए, जिसके कारण मेला नहीं देख पाया। हमको बहुत दुखद महसूस हो रहा है कि आज हमारे नीतीश जी कह रहे हैं कि हम बिहार में विकास किए हैं। अगर नीतीश जी आप विकास किए हैं तो आप कम से कम एक पंचायत जांच करवा दीजिए, आपको पता चल जाएगा कि बिहार में आप कितना विकास किए हैं या अन्यथा विनाश किए हैं।
विमल जी वो क्रांतिकारी व्यक्ति थे जिन्होंने कि अपने पंचायत का भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के लिए, पंचायत के भलाई के लिए और पंचायत की तरक्की के लिए अपने समाज को सुधारने के लिए उन्होंने अपने हाथों की कुर्बानी कर दी है। और यहाँ पे देख रहे हैं कैमरामैन से कहेंगे इनको थोड़ा सा जूम करके दिखाइए। यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे हजारों एप्लीकेशन उनके हाथों से लिखी हुई एप्लीकेशन यहाँ पे रखी हुई है और इनसे कई ज़्यादा एप्लीकेशन उनके साथ अभी वहाँ अयोध्या में रखी हुई है। और ये एप्लीकेशन लिखते लिखते भ्रष्टाचार के खिलाफ एक दिन ऐसा मोड़ लिया कि 2 अक्टूबर को वही हाथ को बलिदान देना पड़ा जिस हाथ से उन्होंने इस भ्रष्टाचार के खिलाफ एप्लीकेशन को लिख रहे थे और जो है कि उनके गांव से भ्रष्टाचार नहीं ख़त्म हुआ, उनका हाथ चली गई लेकिन भ्रष्टाचार ख़त्म नहीं हुआ। कहा जाता है कि व्यक्ति को जन्म लेने से पहले भ्रष्टाचार जन्म हो जाती है और यहाँ बिहार में वही हो रहा है कि भ्रष्टाचार पहले आ जाती है और व्यक्ति का जन्म बाद में होती है। जब यहाँ के सरकार अपने कुर्सी को पाती है तो वो जो हमारे देश में प्रजातंत्र है, लेकिन जब सरकार को कुर्सी मिल जाती है तो वो प्रजातंत्र राजतंत्र में बदल जाती है और राजा के तरह वो अपनी मनमानी करने लगती है और समाज को और हमारे देशवासियों के गरीब किसान के ऊपर कोई ध्यान नहीं देते हैं, जिसके कारण कि आज किसान आत्महत्या कर रहे हैं। हमारे विमल जी जैसे व्यक्ति का हाथ कट रहे हैं और तब पर भी यहाँ के गांव के भ्रष्टाचार को खत्म नहीं हो पाते हैं। यहाँ पे उनके बच्चे सब हैं, माताजी हैं, माताजी से बात नहीं करेंगे क्योंकि आ, ये जो है कि रोने लगते हैं और बहुत भावुक हो जाते हैं। इनका तबीयत सही नहीं है क्योंकि दस दिन से ये आ, बराबर रो ही रहे हैं, तो इनसे हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे। और आ, उनके एक बड़ी बहन बेटी है जिनका की शादी हो चुका है, उनसे बात करेंगे। आ, आपका नाम क्या है दीदी?
निधि।
निधि कुमारी। तो आपका शादी कितने साल पहले हुए हैं?
एक साल पहले।
एक साल पहले। आपका पति क्या करते हैं?
वो किसान है खेती बाड़ी करते हैं।
तो आपका पिताजी सुनने में आता है कि तीन एकड़ आपके पिताजी के पास ज़मीन था, जिसमें कि ढाई एकड़ बेच करके समाज के हित के लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी और इतना इतना एप्लीकेशन लिख करके सरकार से लड़ने का प्रयास किए। क्या वो ज़मीन बेच करके आ, आपका जो है कि किसी आ, बड़े घर में भी शादी कर सकते थे, तो ऐसा उन्होंने क्यों नहीं किया?
मेरे पापा भ्रष्टाचार चार्ज का खिलाफ है तो भ्रष्टा दहेज भी एक भ्रष्टाचार है जिसका खिलाफ मेरे पापा है और दहेज देकर मेरे पापा शादी नहीं करवाना चाहते हैं।
आपके पापा दहेज दे करके शादी नहीं करवाना चाहते थे, इसलिए कि वो भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं, भ्रष्टाचार उनको पसंद नहीं है, जिसके कारण कि गाँव वासियों के लिए अपना हाथ का कुर्बानी दे दिए। अच्छा, तो अब आपके पिताजी हाथ का कुर्बानी दे दिए हैं, जिस हाथ से कि लोग कमाते हैं, जिस हाथ से खाते हैं, तो अब क्या आपका घर कैसे चलने वाला है?
इसके बारे में तो अभी कोई विचार नहीं हुआ क्योंकि ये सब अचानक हो गया है मेरे पापा के साथ कि वो अपना हाथ काट लिया और जब जिस दिन काटे उस दिन हम लोगों को पता लगा ऐसा हुआ है।
जी तो आपका पिताजी ये आपको जानकारी नहीं दिए थे आप लोग को?
नहीं, हम लोगों में किसी को परिवार में किसी को इसके बारे में पता नहीं थी कि मेरे पापा ऐसा कदम उठाने जा रहे हैं।
जी तो आपका पापा जब घर पे रहते थे तो वो ज़्यादा क्या करते हुए आपको दिखाई देते थे?
वो मतलब लेटर लिखते रहते थे, उसके बाद में खाना पीना खाते थे, फिर अपना लेटर लिखते थे, ज़्यादा अथी तो न्यूज़ देखते थे, अपना लेटर लिखते थे।
यानी कि इनके पिताजी यानी कि विमल मंडल जी जो थे वो हमेशा देश के अपने समाज के बारे में ही सोचते रहते थे। कभी लेटर लिखते थे, कभी देश में क्या कुछ हो रहा है उस बारे में न्यूज़ देखा करते थे और समाज के बीच बैठे बैठ बैठ के उन्होंने सा, सारा जो है कि जानकारी प्राप्त करते थे कि किनके साथ क्या परेशानी है। यहाँ पे सबसे छोटी जो लड़की है यही है ना? ये ये है उनका सबसे छोटी ये लड़की है, इनसे बात करेंगे। क्या बाबू नाम हुआ आपका?
प्रतिभा कुमारी।
पढ़ती हो?
हाँ।
किस क्लास में?
चार।
चार में। किस स्कूल में?
सरकारी।
सरकारी स्कूल में। तो देख रहे हैं इनके बच्चे जो हैं कि सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं, जबकि विमल मंडल जी ढाई एकड़ ज़मीन, बार बार हम बताने का प्रयास कर रहे हैं, ढाई एकड़ ज़मीन बेच करके भ्रष्टाचार के खिलाफ अपने सारा ज़मीन को कुर्बान कर दिए, अपने हाथ को कुर्बान कर दिए और वो जो है कि वही ज़मीन बेच करके अगर चाहते तो अपने बच्चे को सही स्कूल में, प्राइवेट स्कूल में पढ़ा सकते थे, लेकिन वो अपने बच्चे के भविष्य के बारे में नहीं सोचे, वो पूरे पंचायत के भविष्य के बारे में सोचे, जिसके कारण कि आज उनका ये दुर्दशा देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे देख रहे हैं उनका बेटा है, इनसे हम पूछेंगे क्या बाबू नाम हुआ?
प्रीतम कुमार।
प्रीतम कुमार। पढ़ते हो?
जी।
किस क्लास में?
छः।
छः में। किस स्कूल में?
सरकारी।
सरकारी में। तो पिताजी से बात होती थी अयोध्या जो गए थे?
जी। हाँ।
तो ये छः क्लास में पढ़ते हैं और इनके भविष्य के बारे में उन्होंने एक पल भी नहीं सोचा। लोग जो है कि अपने घर परिवार के बारे में सोचते हैं, अपने बारे में सोचते हैं, लेकिन हमारे क्रांति की क्रांतिवीर जो विमल जी हैं वो अपने बारे में नहीं सोचे, अपने परिवार के बारे में नहीं, उनका पूरा पंचायत उनका परिवार था और वो पंचायत के लिए हमेशा लड़ते थे। और यहाँ पे देख रहे हैं उनकी एक और बेटी है जो कि इनका भी उम्र अब शादी के लायक हो चुके हैं। तो आपका नाम क्या है बाबू?
सुमन कुमारी।
क्या नाम, कि, किस क्लास में पढ़ती हो?
बारह क्लास में।
बारह क्लास में, सरकारी स्कूल में।
हाँ।
कितना दूर जाती है पढ़ने के लिए?
सिवरबनी।
सिवरबनी। यहाँ से कितना किलोमीटर दूर है?
तीन किलोमीटर दूर है। तो पढ़ाई वहाँ से ठीक होती है स्कूल में?
होती है थोड़ा थोड़ा।
थोड़ा थोड़ा होती है। तो पूरे बिहार में तो यही स्थिति है शिक्षा व्यवस्था का, थोड़ी थोड़ी, मतलब कि कोई भी काम ऐसा नहीं है जो कि पूरा पूरा आप बोल सकते हैं, हर चीज़ में थोड़ी थोड़ी ही है। अगर सौ परसेंट कोई भी काम अगर यहाँ पे होती है, उसमें जो है कि काम होते होते दस परसेंट ही होती है, नब्बे परसेंट जो है कि वो घुसखोर में चली जाती है। कहीं भी जो है कि फिफ्टी परसेंट भी काम नहीं हो पाती है, हर जगह थोड़ी थोड़ी हो करके रह जाती है। जैसे कि बच्चे ने बचा बता रही है, इनके बारहवीं क्लास में पढ़ती है और इनका जो है कि शिक्षा व्यवस्था थोड़ी थोड़ी होती है स्कूल में, तो समझ सकते हैं कैसे इनका भविष्य बन पाएगा, कैसे इन इन परिवार का, इन बिहार वासियों का भविष्य बन पाएगा। और यहाँ पे एक चाचा जी हैं जो कि इसी गांव के हैं। नमस्कार चाचा जी।
जी नमस्कार।
आ, आप कैसे जानते हैं विमल मंडल जी को?
हम बहुत नज़दीकी हैं।
हम्म,
हमारा घर मतलब उसके घर के मतलब पिछवाड़ी में है, समझे ना।
जी।
और आज से नहीं, वह समाज सेवी शुरू से इसका था कि समाज का सेवा हो, समझे ना।
वो कैसा व्यक्ति थे?
इस बिंदु पर इन्होंने अपने जीवन को ढाला था, समझे ना।
हम्म,
और इसके अंदर जब भ्रष्टाचार होने लगा 2005 से, तो उस पर नज़र रखना शुरू कर दिया।
जी।
और फिर जो है सूचना के अधिकार के तहत जो है सारा मतलब जो है फ़ाइल मतलब प्रखंड से उपलब्ध किया, जो कहाँ कहाँ भ्रष्टाचार किस विभाग में हो रही है, चाहे आवास योजना में हो या सड़क मनरेगा योजना में हो, या फिर सात निश्चय योजना ढलाई रोड में हो, या फिर कबीर अंत्योष्टि योजना में हो, या फिर कन्या विवाह योजना में हो, या इसी तरह का सारा जो विभाग है इनका अलग अलग सूची तैयार की गई, उसका सर्वेक्षण किया गया। तो हम लोग पाए कि नब्बे प्रतिशत इसमें जो है घोटाला पाया जा रहा है, सब खा जाते हैं और दस परसेंट काम होता है, आठ परसेंट दस परसेंट काम होता है। इसके लिए हम लोग इसके साथ में हम कम से कम दरवाह करके 2005 से लेकर के अभी 2011 से इन लोगों को सक्रिय हम लोग यहाँ से मतलब जो है ब्लॉक प्रखंड से, इसके बाद फिर अनुमंडल से, फिर जिला से, फिर मतलब जो है आ, क्या कहते हैं बिहार में मतलब जो है मुख्यमंत्री सचिवालय से या मुख्यमंत्री तक या उसके ग्रामीण विकास मंत्री जो थे श्रवण कुमार जी, उनको कई एक बार हम लोग ज्ञापन दिए, लेकिन सुनने के लिए कोई तैयार नहीं हुआ। एक बार तो हमसे बात भी हुई थी कि क्या आप जांच करवाने के लिए तैयार हैं श्रवण कुमार जी से, लेकिन उन्होंने ऊब करके कहा जांच हो रही है। हमने पूछा क्या जांच हो रही है, तो कहा क्या हम हनुमान जी हैं क्या?
तो क्या क्या लगता है कि अब जो है कि विमल मंडल जी ने जो किया है, इन अब जांच यहाँ पे बैठ पाएगी?
जी बैठ पाएगी, अभी तक विश्वास है।
क्या मेरे सर पे बाल उग पाएगा?
जब हम जी हाँ उग पाएगा।
क्योंकि हम प्रण लिए हुए हैं, आपको बता दें कि जिस दिन हमारे विमल जी का हाथ कटा था उस दिन ही अपने सर को मुड़वा लिए थे और मैंने प्रण लिया है कि जब तक विमल मंडल जी को न्याय नहीं मिल जाती है वो घर नहीं आ जाते हैं और उनके घर में, उनके पंचायत में जब तक जांच नहीं बैठ बैठ जाती है तब तक हम अपने सर को नहीं उगने देंगे, सर में बाल नहीं उगने देंगे और दाढ़ी को नहीं उगने देंगे।
और ये जो जख्म हुई है इसको हम नहीं छूटने देंगे। तो क्या हमारे सर पे बाल उग पाएगी और और यहाँ पे भ्रष्टाचार जो हो रही है इस पंचायत में ख़त्म हो पाएगी?
उग पाएगी उग पाएगी। जी हाँ भ्रष्टाचार पूरे बिहार से ख़त्म होगी, पूरे जो हम लोग ही नहीं, पूरा बिहार वासी आकर के कह रहा है कि हम लोग साथ हैं।
आप लोग साथ देंगे उनका?
हर जिला से आकर के सभी आदमी मिल रहे हैं और कह रहे हैं कि हम लोग आपके साथ इस आंदोलन में हैं।
अच्छा तो चाचा जी एक छोटी सी बात और है कि आप बोल रहे हैं कि बहुत करीबी हैं और हम उनके साथ थे तो क्या आ, आपको साथ रहते हुए ऐसा नौबत उनको काहे नहीं आना पड़ गया? उन वो अकेले जो है कि इतना बड़ा निर्णय क्यों लेना उनको पड़ गया? आप क्यों नहीं लिए?
बी, बी, बीच में बीच में ऐसा हुआ कि हमारे साथ एक घटना हो गई थी, हम उसमें उलझ गए, हमारा दामाद एक्सपायर कर गया था।
आप कम से कम एक उंगली भी काटते उनके साथ में। हम्म।
इसी बीच में जो है इन्होंने ये घटना कर लिया। लेकिन हम तो, तो साथ साथ चलते थे, जहाँ भी जाना होता था विमल और हम साथ चलते थे। यहाँ से मतलब प्रधानमंत्री गोपनीय कार्यालय हो या राष्ट्रपति भवन हो या जहाँ कहीं भी हो,
अच्छा तो विमल मंडल जी के साथ अगर वैसी नौबत आ जाती है कि आपको भी आ, अपनी उंगली का बलिदान देना पड़ जाएगा तो क्या आप देंगे उनके लिए?
उंगली केवल नहीं, हम पूरा बलिदान देने के लिए तैयार हैं।
बिल्कुल।
जी बिल्कुल, अगर विमल जी सक्षम नहीं होंगे तो हम अपना शरीर दान कर देंगे बिहार भ्रष्टाचार के खिलाफ में।
हम्म। बिल्कुल।
बिल्कुल,
ये पूरे बिहार वासी आपका देख रहा है ये जो आप बोल रहे हैं पूरा पूरा बिहार वासी आपको देख रहा है।
हम सरकार तक यह सूचना पहुंचाना चाहते हैं कि हम अपना पूरा बलिदान कर देंगे।
तो देख रहे हैं विमल मंडल जी जो आज क्रांतिकारी हमारे बिहार में लाई है उनके साथ कितने लोग खड़े हैं हम भी खड़े हैं उनके साथ अपना कुर्बानी बालों को दे करके और यहाँ पे हमारे उनके गांव के लोग हैं एक चाचा जी हैं उन्होंने अभी बोल रहे हैं कि अगर विमल मंडल जी के साथ न्याय नहीं मिलता है तो ये अपने पूरे शरीर का भी कुर्बानी दे सकते हैं। इनका कहना है कि हमें जो है कि आ, हमारा ऐसे भी अंतिम समय आ चुकी है। कितना उम्र हुआ आपका?
हमारा अभी मतलब सेवेंटी टू चल रहा है बात।
सेवेंटी टू हो रहा है।
जी।
तो अगर उनको न्याय नहीं मिलेगा तो पक्का आप अपना शरीर का कुर्बानी दे देंगे।
जी हाँ जी हाँ।
तो ऐसे ऐसे वीर जो है कि हमारे समाज में अगर रहेगा तो समाज से भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगी। और यहाँ पे उनके गांव के और लोग हैं। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम रविंद्र मंडल है।
आप कैसे जानते हैं उनको?
ये हमारे पड़ोसी है और इनसे हमारी मित्रता है अच्छा तालमेल है इनके साथ।
तो कहा जाता है कि जब ये क्रांति ये भ्रष्टाचार के लिए लड़ रहे थे तो कोई भी पड़ोसी और आसपास के लोग उनके सपोर्ट में नहीं थे।
देख,
अभी आप उनके दरवाजे पे बैठे हैं, क्या बात है?
सबसे पहली बात तो मैं एक बात बताना चाहूँगा, जितने भी मीडिया कर्मी हैं,
जी। ये ये हमें गांव से ही पता चला है। हम यहाँ पे जब से आए हैं तब से तो आप लोग का व्यवहार देख करके ऐसा लग रहा है कि आप लोग उनके साथ होंगे और हमें बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग का व्यवहार। लेकिन आ, कहा जो हमें सुनने में आया है वो कहाँ तक सच है?
देखिए सबसे पहली बात तो मैं ये आपके सवाल सवाल का जवाब देने से पहले एक बात बताऊंगा कि मैं धन्यवाद करता हूँ उस मीडिया मीडिया कर्मी को, धन्यवाद करता हूँ वो पत्रकार को, धन्यवाद करता हूँ जितने भी मतलब जो ना चाहे बिहार हो, झारखंड हो, चाहे यूपी हो, जहाँ जहाँ से भी यहाँ पर आए हैं, सबसे पहले मैं उनका धन्यवाद करता हूँ कि ये विमल जी जो मुहिम चलाए हैं, ये आवाज़ जन जन तक पहुँचना चाहिए।
जी। जी। जी।
एक एक आदमी के जो ना मतलब यहाँ का इस भ्रष्टाचार के बारे में, विमल विमल जी के मुहिम के बारे में ये सबको पता चलना चाहिए।
जी।
और ये जैसे कि लोग आईना देखते हैं ना सगर, वैसे ये दर्पण होता है, मतलब मीडिया वाला जो होता है ये समाज का दर्पण होता है, आईना होता है
दर्पण होता है, जैसे कि हमारे हमारे यहाँ पे लिखा है समाज का आईना, ये जो है कि पूरे समाज का एक आईना होता है जो मीडिया वाले होते हैं।
समाज का। मीडिया जो, क्योंकि जो ना अगर कोई हमारी आवाज़ जो ना मीडिया का आवाज़ बनता है, और मीडिया का आवाज़ जो ना पूरे दुनिया का आवाज़ बनता है, मीडिया ही आवाज़ पहुंचा सकते हैं।
जी।
और
तो क्या लगता है कि आ, हमारे जो विमल मंडल जी ने अपने कुर्बानी दिए हैं, क्या भ्रष्टाचार खत्म हो पाएगी?
भ्रष्टाचार जरूर खत्म। एक चीज़ बताइए, जब महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से जब इंडिया आए थे, चंपारण से उन्होंने अपना मतलब जो है ना विजय यात्रा शुरू किए थे भ्रष्टाचार के खिलाफ, तो कोई कहता था कि ये भ्रष्टाचार यहाँ से ख़त्म होगा? सब तो ये सोचते अरे साउथ अफ्रीका से आए हैं, सूट बूट पहनने वाले, वो आके यहाँ अंग्रेजों के खिलाफ वह क्या डटेंगे, वो तो साला एक फटकार में एक झटका में चले जाएंगे। सबके दिमाग में ये था कि वह कुछ नहीं कर पाएंगे। आज़ादी मिली ना, क्योंकि अकेले जब महात्मा गांधी चले थे तो उस टाइम अकेले थे, जब चले तो दीवानों की डोली उनके साथ इतना आता गया, इतना आता गया, इतना आता गया, एक से एक महापुरुष आए, एक से एक समझ ले लोग जुटे, और आज अंग्रेजों को जो ना इतना खेदारा सात समुंदर पार यहाँ से खदेड़ के भेज दिए।
बिल्कुल। तो ऐसे ऐसे यहाँ पे समाज में लोग हैं और विमल मंडल जी ने जो कुर्बानी दिए हैं उनके साथ पूरे समाज के लोग हैं। और हमारे देश में जो है कि भ्रष्टाचार इतने शर्म सीमा सीमा पे चली गई है कि ये ख़त्म होने की नाम नहीं ले रही है। हमारी सरकार घोर नींद में सोई हुई है, उनको जगाने के का प्रयास हो रही है और विमल मंडल जी के साथ सब कोई आ, उनके कंधे पे कंधे मिला करके चले और उनको भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने में एक ताकत बनने का प्रयास करे। जय हिंद, जय भारत।